जय शंकर जी, जय श्री राम, सीताराम, हर हर महादेव। जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं वो यदि शारीरिक पूजा में हर वस्तु को भगवान को नहीं समर्पित कर पाते तो वे मानसिक वस्तुओं से ही देवी देवताओं को प्रसन्न कर सकते हैं। सबसे पहले हम देवताओं को फूल चढ़ाने के लिए तैयार होते हैं, क्योंकि फूल की गंध को ही भगवान लेते हैं। ऐसे में संसार के सब फूल हमारे पास नहीं होते तो मानसिक पूजा से हम भगवान को संसार के सभी फूल समर्पित कर सकते हैं। तो ग्रंथ कहता है कि व्यक्ति भगवान के समक्ष बैठकर कहे कि हे माँ, हे भगवान, हे महादेव, धरती में से ही सब फूल प्रकट हुए हैं और धरती का ही एक गुण है जिसमें फूल के गंध हैं, तो हे माँ, हे मेरे महादेव, तेरी धरती को तेरे लिए ही समर्पित करते हैं। फिर लिखा है कि भगवान से हमें कहना है कि हे भगवान, आपकी पूजा में धूप की ज़रूरत होती है, हम वायु को ही आपके चरणों में समर्पित करते हैं, इससे आप स्वीकार कर लें। फिर आपके लिए दिए की ज़रूरत होती है तो हम आपके लिए अग्निदेव को ही समर्पित करते हैं, भगवान आप स्वीकार कर लें, हे माँ आप स्वीकार कर लें। फिर भगवान को भोग की ज़रूरत होती है, जल की ज़रूरत होती है, तो कहें हे भगवान, धरती माता ने जितना अन्न पैदा किया है वो अमृतमय है, उस अमृत को तेरे लिए समर्पित करते हैं। फलों में जितना रस है जल के रूप में उसे हम आपको समर्पित करते हैं। ये ग्रंथ कहता है कि उनका जीवन मंगलमय हो जाता है जो रोज़ ऐसा बोलते हैं। क्या बढ़िया बात कहेगी कि हे भगवान, गंध के रूप में धरती माँ आपको समर्पित हो, शब्द के रूप में आकाश आपको समर्पित हो, रस में जितने भी संपूर्ण फल हैं धरती के वो आपके लिए समर्पित हो। इस प्रकार से प्रातः जो ये शब्द बिस्तर से उठते बोलता है, ये ग्रंथ कहता है कि उसका कभी अमंगल नहीं होता। एक नई बात कही गई है कि इस जगत में जितने भी फूल हैं आपकी ज़िंदगी छोटी पड़ जाएगी पर आप धरती के फूलों को इकट्ठा नहीं कर पाएंगे। ये ग्रंथ कहता है कि धरती के जितने भी फूल हैं इन सबको देवताओं पर चढ़ाने से जितना आप देवताओं को प्रसन्न कर पाते हो, धरती माता को एक बार प्रणाम करने से उतना आप देवताओं को प्रसन्न कर सकते हो। कहा जाता है कि हम सुबह उठकर सबसे पहले धरती माँ को प्रणाम करते हैं, तो जिस समय आप धरती माँ को प्रणाम करते हैं तो दुनिया के जितने भी पुष्प हैं वो सब देवताओं को समर्पित हो जाते हैं। तो यदि ठीक से आप इस ग्रंथ को सुन रहे हैं तो आज से ही धरती माँ को प्रणाम करना मत भूलना, क्योंकि धरती का गुण है गंध और सब देवता पुष्प में गंध ही स्वीकार करते हैं। आप में से जितने लोग मुझे सुन रहे हैं उनमें से जो अधिक लोग सुबह सबसे पहले धरती माँ को प्रणाम तो करते ही हैं, पर हमें ये पता नहीं होता क्यों प्रणाम करते हैं, प्रणाम करने से क्या होता है। तो देव ऋषि नारद कहते हैं कि जिस समय हम धरती माँ को प्रणाम करते हैं उस समय अपना निर्मल हृदय धरती माँ को समर्पित कर देते हैं और देवता निर्मल मन से बड़ी जल्दी राजी हो जाते हैं। यही मानसिक पूजा है जिसे मानस पूजा भी कहते हैं। वही नारद जी कहते हैं जिस समय हम किसी के चरण स्पर्श करते हैं, यदि आपके अंदर वासना नहीं है, पाप नहीं है, अपराध नहीं, खुराफात नहीं, कुकर्म नहीं है, आपके अंदर कोई दोष नहीं है, दोष मुक्त होकर आपने किसी का स्पर्श किया है तो देवताओं के सामने धरती के संपूर्ण धूप जलाने का पुण्य तत्काल प्राप्त हो जाता है। यही मानस पूजा है, यही सबसे बड़ी पूजा है। नारद जी कहते हैं किसी और बेटी के चरण स्पर्श करें तो सोचे मैंने अपनी बेटी का स्पर्श किया है, अपनी माँ के चरणों का स्पर्श किया है।
किसी का स्पर्श हो तो सोचिए मैंने अपने भाई का स्पर्श किया है, अपने गुरुदेव का स्पर्श किया है, नहीं तो बहुत बड़ी गलती तो चरण स्पर्श में ही हो जाती है। व्यक्ति पांच जगह से पाप कर बैठता है। तो यदि मनुष्य चाहता है कि वो संसार की हर धूप को भगवान को समर्पित करे तो उसे स्पर्श दोष से मुक्त होना पड़ेगा। नारद जी कहते हैं किसी की ज़मीन हरण मत कीजिएगा, किसी की ज़मीन पर कब्जा न करो, धरती को अपनी माँ मानिए, धरती को प्रणाम कीजिए तो धरती के संपूर्ण फूल भगवान के चरणों में चढ़ाने का तत्काल फल प्राप्त हो जाता है। प्यासे को जल पिलाइए, पेड़ों में पानी डालिए तो दुनिया के संपूर्ण फलों के रस भगवान को भोग लगाने का फल तत्काल प्राप्त हो जाता है। और अगली बात कही गई है, किसी का स्पर्श यदि हो जाए, मन में वासना नहीं है, पाप नहीं है, अपराध नहीं है, खुराफात नहीं है, कुकर्म नहीं है, और यदि इस तरीके से किसी का स्पर्श करते हैं तो आपको देवी देवताओं को संपूर्ण धूप जलाने का तत्काल फल प्राप्त हो जाता है, उसमें बिल्कुल भी देर नहीं है। हर हर महादेव।